Welcome to lmpsewasacademy, जिसमें आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास 10th का chapter linear equation in two variable mathematics है। और इसमें आज हमारा टॉपिक है solution of our linear equation. इससे जस्ट पहले वाले लेक्चर्स में हम लोगों ने पढ़ा था कि लीनियर इक्वेशन की जनरल इक्वेशन क्या होती है और उसकी हर एक छोटी चीज़ों पे हम लोगों ने नज़र रखी थी। क्लियर है ना? अब बात करते हैं कि एक linear equation in two variable, यहाँ पर कैसे linear equation in two variable ही है। क्लियर है ना? हमारा चैप्टर का नाम ही यही है। तो एक linear equation in two variable क्या कैसे सॉल्यूशन निकलेगा उसके ऊपर चर्चा आज हमें करनी है। तो सबसे पहले जनरल इक्वेशन लिखवाइए आप लोग, फटाफट बोल दीजिए क्या होती है जनरल इक्वेशन। हाँ, a x very good plus b y plus c equal to 0, very good. हाँ, जहाँ पर a कभी 0 के बराबर नहीं होगा, b कभी 0 के बराबर नहीं होगा, c हो सकता है और नहीं भी हो सकता है, उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक है, चलिए ये मेरी जनरल इक्वेशन थी। अब इसकी मुझे बात करनी है सॉल्यूशन की। सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है? सॉल्यूशन का मतलब होता है जैसे ये एक इक्वेशन है तो इसमें जो वेरिएबल्स हैं, वेरिएबल क्या है इसमें x and y, दो वेरिएबल हैं इसमें x और y। तो सॉल्यूशन का मतलब है मैं ऐसी कौन सी x की वैल्यू पुट करूं और साथ साथ मैं ऐसी कौन सी y की वैल्यू पुट करूं तो जो LHS आए वो मेरा RHS के बराबर आ जाए। यहाँ पर RHS कितना है? 0। यहाँ पर LHS क्या है? Ax plus by plus c equal to 0, that is. और मान लीजिए वो मेरी वैल्यू आई, मैंने मान लीजिए x की वैल्यू आई मेरी अल्फ़ा, कोई एक वैल्यू आई जिसका मैंने नाम रख दिया अल्फ़ा, कि जब मैं x equal to alpha and y equal to beta, x equal to alpha and y equal to beta, इसको अल्फ़ा पढ़ते हैं, इसको बीटा पढ़ते हैं, कोई भी मैंने वैल्यू ले ली कि जब मैंने x equal to alpha and y equal to beta इस LHS part में, इस इक्वेशन के LHS part में पुट करी तो जो मेरा LHS आया वो RHS के बराबर हो गया। तो जैसे ही मेरा LHS RHS के बराबर हो गया, that is जो मैंने x और y की वैल्यू पुट करी है वो इस लीनियर इक्वेशन का क्या बन गया? सॉल्यूशन। क्या बन गया? सॉल्यूशन। तो जैसे ही सॉल्यूशन बनेगा, मतलब अगर मैं x की जगह अल्फ़ा पुट करना तो ये क्या बन जाएगा? A alpha plus b beta plus c equal to 0। हाँ, ये मेरा एक सॉल्यूशन बन गया जहाँ से ये वेरीफाई कर रहा है LHS equal to RHS को। यहाँ पर आपको थोड़ा कम चमक रहा होगा अल्फा बीटा के, हम लोग एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं और पूरा चमका देते हैं। क्लियर है ना? क्योंकि जैसे एग्जाम्पल लेंगे नंबर दिखाई देंगे, नंबरों से हम लोग बहुत ज़्यादा खिलवाड़ करते हैं, नहीं। चलिए एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। एग्जाम्पल कुछ इस तरीके का, आपको एक जनरल इक्वेशन नहीं, आपको एक proper linear equation in two variable दे रखी है। ये है आपकी 5x minus 3y equal to 9। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो 5x minus 3y minus 9 equal to 0। यहाँ पर LHS आपका ये है और यहाँ पर RHS आपका ये है, यहाँ पर LHS आपका ये और RHS आपका 0। चाहे आप जैसे मर्जी करिए। चलिए मैं आपको इस तरीके से करा देता हूँ क्योंकि ये आपका जनरल इक्वेशन की तरह बिहेव कर रही है। अगर आप जनरल इक्वेशन की मदद से लिखें तो बताइए ए की वैल्यू कंपेयर करके, तो x का कोफिशिएंट होता है ए की वैल्यू तो 5 और b की वैल्यू y का कोफिशिएंट तो -3 विद प्रॉपर साइन बताते हैं, c की वैल्यू -9। देखिए ना ही तो a 0 ना ही तो b 0 और c तो हमें देखना ही नहीं होता है। क्लियर है ना? ठीक है। सो that अभी बोल रहा है किसने आपको x और y की वैल्यू भी दे रखी है। इसने क्वेश्चन ने आपको x की वैल्यू दे रखी है 3 एंड y की वैल्यू दे रखी है आपको 2। बोल रहा है so that x equal to 3 and y equal to 2 is a solution of equation ये रही 5x minus 3y minus 9 equal to 0। Solution check करना है तो सॉल्यूशन चेक करना है तो मैंने क्या कहा था, जो x की वैल्यू है और जो y की वैल्यू वो मैं पुट कर दूं तो LHS और RHS क्या आने चाहिए बराबर। चलिए LHS ले लेता हूं फटाफट। LHS मेरा क्या है 5x minus 3y minus 9। चलिए 5 इंटू एक्स कितना है 3 माइनस 3 इंटू वाई कितना 2 माइनस 9। चलिए 5 3 जा 15 और माइनस 3 2 जा 6 माइनस 9। 15 में से 6 गया 9 और 9 में से 9 गया 0। देखिए क्या ये मेरा RHS के बराबर नहीं आ गया? हाँ, चूँकि LHS मेरा RHS के बराबर आ गया तो जो x और y की उसने वैल्यू मुझे दी थी that is वो उसका सॉल्यूशन है, वो उस linear equation in two variable का सॉल्यूशन है। तो ये था आज का हमारा lecture, solution of a linear equation क्या होता है। क्लियर है? चलिए आप लोगों को नहीं समझ में आया दोबारा वीडियो देखिए और नोट्स बनाते चलिए साथ साथ। नहीं मैं तो लिखवा ही रहा हूँ, आप लोग समझ के करिए। चलिए धन्यवाद आप लोगों का। Please like, share and subscribe to my channel lmpsewasacademy, जिसमें आपको इसी तरीके से लेक्चर्स मिलते रहेंगे। और भाइयों कृपया करके अपने दोस्तों रिलेटिव्स के साथ शेयर करिए जिनको इस तरह के कंटेंट की ज़रूरत है। ठीक है ना? चलिए धन्यवाद आप लोगों का।